अलो दोस्तो आज मैं आपको आइपेड में फाइव फिंगर स्वाइब जेसर के बारे में कुछ जानकारी देने जा रहा हूँ तो इस वीडियो को सुरू से लेके अंतर देखते रहे हैं आप देख रहे हैं टेकी प्रशान तो चलिए देखते हैं दोस्तो यह जो फाइव फिंगर स्वाइब जेसर जो है वो एपल के आइपेड में इंप्लेमेंट होता है इसे मल्टि टास्किंग जेसर भी कहा जाता है आप इसे फोर फिंगर से भी स्वाइब कर सकते हैं यानि दोनों में वो सेम जेसर ही एक्टिवेट होता है For example, अभी में ये Notes application मेरे सामने खड़ी है और मुझे दूसरी application में switch होना है तो मुझे क्या करना है, 4 या 5 finger जो भी convenient है उसके इसाब से मुझे यहाँ पे top पे swipe करना है तो जैसे मैं top पे swipe कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो multitasking का जो बार आ गया और जो multi application है वो आ गए और यहाँ से मैं कोई भी दूसरी application में switch हो सकता हूँ जैसे मैंने यहाँ पे map application में switch हो गया अगर मुझे फिर से दूसरी application में switch होना है तो कुछ नहीं करना है, सिर्फ four finger at least four finger होनी चाहा है four finger से मुझे top में swipe करना है जैसे स्वाइब किया application का लिस्ट आ गया और दूसरी application में switch हो सकता हूँ दूसरा एक use case है five finger swipe gesture का apple का जो कोई भी laptop है macbook pro, macbook air कोई भी laptop का जो model है उसमें जो touchpad है यानि जो finger के थूरू mouse वगेरा परपस के लिए use करते है वो touchpad के अंदर आप five finger के थूरू जैसे same gesture implement किया गया है जैसे iPad में किया वैसे टॉप पे आप बॉटम में से टॉप टॉप स्वाइब किया तो वहाँ भी आपको mission control मिल जाएगा अगेर आपने bottom side पे किया तो फिर से बंद हो जाएगा तो वहाँ पे भी ये gesture implementation किया गया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसे like कर दीजे और चैनल को subscribe नहीं किया है तो उसे भी subscribe कर दीजे subscribe करने के बाद जो bell का icon आता है उसे भी tap कर दीजे तो जब भी मैं नया वीडियो upload करूँगा तुरंत ही आपको अपने device में उसका push notification मिल जाएगा और आप मेरा नया वीडियो देख पाएंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद